सम्राट तिबिर्यूस के राज्य के पंद्रहवें वर्ष में पैंतुस पिलातुस यहुदिया का शासक था और हेरोदेस गलील का राजा हन्ना और कैफा महायाजक थे रेगिस्तान में परमेश्वर का बचन यहुदना को प्राप्ट हुआ और वे यर्दन नदी के आसपास कِ प्रदेशों में पापों की ख्षमादता पश़्यताप के बप्तिसमे का प्रचार करने लगे अपने पापों से पश्यताब करो और बप्तिस्वा लो तो परमेश्वर तुम्हारे पाप शमा करेंगे जैसे यशा या भविश्य वक्ता की पुस्तक में लिखा है रेगिस्तान में कोई पुकार रहा है प्रभू के लिए मार्ग तयार करो प्रभू की यात्रा के लिए सीधा मार्ग बनाओ हर एक घाटी अवश्य भरी जाए हर एक पहाड और तीला समतल किया जाए टेढ़े मेढ़े मार्ग सीधे करो और उबढ़ खाबढ़ मार्ग सपाट और सारी मानव जाती परमेश्वर के उद्धार को देखेगी के बच्चों बताईए हम क्या करें हमें बताए हम किस मार पर जाए अगर किसी के पास दो कमीजे हैं वो एक उस मनुष्य को दे जिसके पास नहीं है और जिसके पास भोजन है वो अवश्य बाटे हे गुरू हम चुंगी लेने वाले हैं हम क्या करें निर्धारित से अधिक चुंगी तुम मत लो और हमें बताए हमें क्या करना चाहिए किसी से भी जबरंधन मत लो और न किसी पर जूठा दोश लगाओ अपनी कमाई में संतुष्ट रहो हमें बताएं क्या आप मसी हैं मैं तुम्हें पानी से बबतिस्मा देता हूं परंतु एक आ रहे हैं जो मुझे कहीं अधिक महान है मैं तो उनके जूतों के बंधन खोलने लायक भी नहीं वे तुम्हें पवित्रा आत्मा और आख से बबतिस्मा देंगे उनका सूप उनके हाथों में हैं ताकि वे गेहों को भुसी से अलग करके अपने खत्ते में रखें और पवित्रा आत्मा कबूतर के रूप में येशु पर उत्रा और स्वर्ग से आवाज आई तुम मेरे प्रियपुत्र हो मैं तुम से प्रसंद हूँ तुम मुल तुम झाल झाल